नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज पार्ट नंबर है 27। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे B.A History model question के बारे में। आज की इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वो, वो, वो सारे जितने भी क्वेश्चन वो हिस्ट्री के हैं, यानी इतिहास के हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो ये सारे क्वेश्चन जो इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ, ये पिछले कई सालों में कई बार रिपीट हुए हैं और पिछले प्रीवियस ईयर में पूछे भी गए हैं, यानी कि 2019 में, ठीक है, और 20 में भी। तो ध्यान से कि क्वेश्चन अगर समझेंगे तो आई होप, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आने वाले एग्जाम में, यानी जो आने वाला एग्जाम है, इसमें आपको इस वीडियो से कुछ क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे। ये video B A, B, B A first year, second year, third year, तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, वो आप चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी के छात्र हों। आप सभी को मालूम है कि B.A First Year में तो सारे क्वेश्चन लगभग, अ, जितने भी होते हैं फर्स्ट पेपर में, उतने क्वेश्चन मल्टीपल यानी ऑब्जेक्टिव होते हैं। रही बात, आप बहुत सारी यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जिसमें कुछ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव आते हैं, सारे नहीं होते हैं, ठीक है, लेकिन सभी में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों को देखने को ही मिलेंगे, चाहे आप जिस भी यूनिवर्सिटी से हो। ओके, तो चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। पहला इस क्वेश्चन, अ, पहला क्वेश्चन है कि इस्लाम धर्म का संस्थापक कौन था। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आ चुका है और इम्पोर्टेंट भी है। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। ए नंबर है मोहम्मद उमर, बी नंबर अब्बासी और अब्बासी खलीफा, सी नंबर उम्मैयद खलीफा और डी नंबर हजरत मोहम्मद। तो इस क्वेश्चन का आंसर हम आपको बताएंगे। सारे क्वेश्चन का जितने भी क्वेश्चन हैं इंपॉर्टेंट है आप सभी के एग्जाम के लिए, सारे क्वेश्चन का हम आंसर बताएंगे। और साथ साथ में आप सभी का एक क्वेश्चन रहता है कि सर इसका पीडीएफ कैसे मिलेगी, तो मैं आपको बताऊंगा वीडियो के लास्ट में कि क्वेश्चन जो है और आंसर सहित आपको पीडीएफ कहाँ मिलेगी। इसके लिए वीडियो को आपको पूरा देखना होगा। पूरा अगर आप लोग वीडियो देखते हैं तो आपको काफ़ी हेल्प मिलती है, इसलिए मैं बोलता हूँ कि वीडियो को स्किप मत किया करिए, अदरवाइज़ अगर बाद में आप क्वेश्चन पूछेंगे तो मैं उसका आंसर नहीं दे पाऊँगा, क्योंकि एक ही बार एक क्लास सीरीज एक ही बार मैं आप लोगों तक प्रोवाइड करूँगा। बाद में आपकी इच्छा है आप देखते रहिएगा, लेकिन मिस मत करिए क्लास। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा इस्लाम धर्म का संस्थापक हजरत मोहम्मद हैं थे, ठीक है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो डी नंबर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत में मार्क्सवादी विचारधारा का अग्रदूत किसे माना जाता है। नंबर एक है अतहर अली को, बी नंबर मार्क्स को, सी नंबर है डी डी कोसाम्बी को और डी नंबर है ए आर ए शर्मा को। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारत में मार्क्सवादी विचारधारा का अग्रदूत डी डी कोसाम्बी को माना जाता है। राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। ध्यान से समझिएगा कि क्वेश्चन। बात करते हैं हम अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है इस वीडियो में कि साम्राज्यवादी इतिहास, अ, लेखन की आधारशिला रखी गई समा साम्राज्यवादी इतिहास लेखन की आधारशिला रखी गई है? जेम्स मिल के द्वारा, लॉर्ड मैकाले के द्वारा, मैक्स मूल के द्वारा और डी नंबर है जेम्स प्रिंसेज के द्वारा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर जेम्स मिल द्वारा, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कौन सा है इस वीडियो में? लिखा है कि निम्नलिखित इतिहासकारों में से कौन मार्क्सवादी इतिहासकारी नहीं है या इतिहासकार नहीं है। नंबर एक ऑप्शन मिल जाएगा Romila Thapar, B H C Roy Chowdhury, C number Bipin Chandra और डी नंबर है डी डी कोसाम्बी। तो निम्नलिखित इतिहासकारों में से, ठीक है, मार्क्सवादी कार जो इतिहासकार नहीं है मार्क्सवादी, वो हैं श्री एच सी राय चौधरी जी। इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। इस वीडियो में अगला क्वेश्चन जो इंक्लूड है वो है कि भारतीय मार्क्सवादी विचारधारा के अनुसार भारत में मध्यकाल वर्ग शुरुआत को माना जा सकता है। यानी क्वेश्चन थोड़ा आप लोगों को कंफ्यूजन क्रिएट करने वाले मिलेंगे, कुछ वर्ड उसमें टाइप करने में मिस हो जाते हैं, बहुत छात्र उसमें कंफ्यूज रहते हैं, तो ये अक्सर आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन को समझ लीजिएगा फिर उसका आंसर दीजिएगा, मैं फिर से बोल रहा हूँ, ठीक है। तो मैं इस क्वेश्चन का सही माने आप लोगों को बताता हूँ कि कैसे क्वेश्चन होना चाहिए। भारतीय मार्क्सवादी विचारधारा के अनुसार भारत में मध्यकाल वर्ग शुरुआत कब से माना कब से माना जा सकता है, ठीक है, कब से माना जा सकता है। तो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे तुर्कों के आगमन के बाद, बी नंबर है अरबों के आक्रमण के बाद, सी नंबर राजपूतों के पतन के बाद और डी नंबर है गुप्तों के पतन के बाद, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गुप्तों के पतन के बाद, ठीक है, डी नंबर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि मध्यकालीन भारतीय में आर्थिक एवं सामाजिक इतिहास का अध्ययन किन विद्वानों द्वारा आरंभ किया गया था या की गई। ऑप्शन मिल जाएगा Athar Ali, K M Ashraf, C number है मोरलैंड और ऑप्शन नंबर डी है ए और बी दोनों। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर। तो इसलिए जो अतहर अली, के एम अशरफ मध्यकालीन भारत भारत में आर्थिक एवं सामाजिक इतिहास का अध्ययन इन्हीं के द्वारा प्रारंभ किया गया था या आरंभ किया गया था, ठीक है, इसलिए राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने किस स्थान से शासन का संचालन किया था, यानी जो कुतुबुद्दीन ऐबक थे उन्होंने अपना जो शासन है वो कहाँ से स्टार्ट किया था, कहाँ से वो स्टार्ट किया था। तो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे आगरा से, लाहौर से, दिल्ली से, कन्नौज से। तो जो उन्होंने अपना शासन या शासन काल स्टार्ट किया था वो लाहौर से किया था, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा, आपके एग्जाम में जो आगे होने वाला उसमें आ सकता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने सल्तनत काल में डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण सॉरी विस्तृत विवरण दिया है? ऑप्शन मिल जाएंगे Firoz Shah, B number Barni, C number Ibn Battuta, ठीक है, इब्न बतूता, और डी नंबर अमीर खुसरो। तो ऑप्शन आपको मिल ही गए हैं। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए नंबर, फिरोज शाह ने, ठीक है, ए नंबर। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन है। अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी चौहान तृतीय को किस तुर्की आक्रमणकारी से तराइन के प्रसिद्ध द्वितीय युद्ध में पराजय का सामना करना पड़ा? ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन थोड़ा लंबा हो सकता है क्वेश्चन और आप लोग समझने में प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए एक बार क्वेश्चन आप मत पढ़िएगा, कम से कम जब आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा तो आप दो से तीन बार क्वेश्चन को पहले पढ़ लीजिएगा, समझ लीजिएगा, फिर आप ओएमआर शीट पे जो भी आपके जैसे भी एग्जाम होंगे उस तरह आप लोग उस पर करेक्ट करिएगा, ठीक है, उस क्वेश्चन का आंसर उसी के अकॉर्डिंग दीजिएगा जब क्वेश्चन समझ में आ जाए तो। ऑप्शन मिल जाएंगे मोहम्मद गौरी, इल्तुतमिश और सी नंबर है Bakhtiyar Khilji, D number option number D है कि महमूद गजनवी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद गौरी, ठीक है, ए नंबर। अगला क्वेश्चन है इस वीडियो में कि उस मुस्लिम विजेता का नाम बतलाइए जिसने अपने सिक्कों पर हिंदू देवी की आकृति अंकित कर रखी थी। ऑप्शन मिल जाएंगे मोहम्मद गौरी, गजनबी, कुतुबुद्दीन ऐबक, बाबर। तो उस जो विजेता है उसका नाम है मोहम्मद गौरी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन सा है। अगला क्वेश्चन है कि तुर्की के आगमन के साथ भारत में किस भाषा का आरंभ हुआ? ऑप्शन में है हिंदुस्तानी, फारसी, उर्दू, अरबी। तो तुर्की के आगमन के साथ भारत में अरबी भाषा का प्रारंभ हुआ था, ठीक है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे आ जाएगा आप क्वेश्चन कि अरबी भाषा का आरंभ कब से शुरू हुआ, तो आप लोग उसमें क्वेश्चन ऐसे घुमा फिरा के हो सकते हैं, तो आप जैसे तुर्की आ जाए तो वहाँ पर आप तुर्की सेलेक्ट कर दीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह क्वेश्चन रिवर्स यानी कि उल्टा हो सकते हैं, ठीक है, कहीं हो सकता है ये आ जाए कि अरबी भाषा का आरंभ कब हुआ था, ठीक है, तो आप ध्यान में रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि महमूद गजनवी के दरबार का प्रसिद्ध इतिहासकार कौन था? नंबर एक है चंदर बरदाई, बी नंबर है फिरदौसी और सी नंबर है उनबी और डी नंबर है हसन निजामी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद गजनवी के दरबार का जो प्रसिद्ध इतिहासकार था वो उनबी था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद गौरी के किस दास ने बंगाल एवं बिहार पर विजय प्राप्त किया? इल्तुतमिश ने, चालदूज ने, कुतुबुद्दीन ऐबक ने, बख्तियार खिलजी ने। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद गौरी के बख्तियार खिलजी ने बंगाल एवं बिहार पर विजय प्राप्त किया था, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अब हम अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन चंदेल शासक था जो मोहम्मद गजनवी से पराजित नहीं हुआ था? ऑप्शन मिल जाएंगे डंग चंदेल, धंग चंदेल, विद्याधर चंदेल और लास्ट ऑप्शन है जय शक्ति चंदेल। तो निम्नलिखित में से जो मोहम्मद गजनवी से पराजित नहीं हुआ था वो विद्याधर चंदेल था, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है लाहौर के गजनवी वंश का अंतिम शासक कौन था? खुसरो मलिक, अली किरमच और सी नंबर है मसूद और डी नंबर है सुबुक्तगीन। क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A Khusro Malik. Lahore के गजनवी वंश का जो अंतिम शासक था वो खुसरो मलिक था। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, तो इस पर भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा या फिर क्वेश्चन ध्यान में रख लीजिए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर हम। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किस राज्य पर मोहम्मद गजनवी ने दो बार आक्रमण किया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान से समझिएगा। किस राज्य पर मोहम्मद गजनवी ने दो बार आक्रमण किया? गुजरात, बुंदेलखंड, लाहौर, मुल्तान। ठीक है, तो लाहौर पे, ठीक है, लाहौर में जो गजन मोहम्मद गजनवी थे उन्होंने दो बार आक्रमण किया था। ठीक है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में अरबों का दूसरा आक्रमण किस वर्ष हुआ? भारत में अरबों का आक्रमण, दूसरा आक्रमण किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन आपको मिल ही जा रहे हैं कि 643 से चौवालीस सौ ईस्वी में, 643 से चौवालीस सौ ईस्वी में। इसमें दो एक ही तरह ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिल रहे होंगे। ठीक है, ऐसे एग्जाम में भी आप लोगों को कई क्वेश्चन ऐसे देखने को मिलेंगे। ठीक है, इसलिए मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है या आप लोगों से मैं आप लोगों को सलाह दे रहा हूँ कि पहला ही क्वेश्चन सही करिएगा। जैसे दो एक ही तरह के आंसर मिल जाए, पहला भी वही है, दोनों सेम है ना ये, तो आप लोग पहला सिलेक्ट करिएगा। और सी नंबर है सत्रह सौ तिरालीस, सॉरी सात सौ तैंतालीस से अड़तालीस सौ ईस्वी तक, छः सौ पचास से उनचास सौ ईस्वी तक। राइट आंसर इसका मैंने बता ही दिया कि ये हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि मोहम्मद गजनवी के द्वारा पराजित शासक जयपाल किस वंश का था? नंबर एक है परमार वंश का, प्रतिहार वंश का, हिंदू शाही वंश का, डी नंबर चंदेल वंश का। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा महमूद गजनवी के द्वारा जो पराजित शासक था राज, राज्यपाल सॉरी जयपाल, वो हिंदू शाही वंश का था। राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा सी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि तराइन का दूसरा युद्ध किस वर्ष हुआ था? ये तो क्वेश्चन आप सभी को मालूम कितना कितना इंपॉर्टेंट है, आप सभी को जानना। ऑप्शन मिल जाएंगे ग्यारह सौ बानवे, ग्यारह सौ चौरानवे, सी नंबर है बारह सौ ईस्वी में और डी नंबर है ग्यारह सौ नब्बे में। तो जो तराइन का दूसरा युद्ध हुआ था वो सन ग्यारह सौ बानबे में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ए नंबर। बात करते हैं हम अगले क्वेश्चन की। लिखा है कि मोहम्मद गजनवी के भारत आक्रमण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा था। तो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे कुछ इस तरह हैं, इस्लाम का प्रचार पर, ठीक है, राजनैतिक एवं सैनिक दुर्बलता का उजागर होना, ध्वस्त मंदिर, धन की लूट। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर मैं आपको बता दूं वो हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, राजनीतिक एवं सैनिक दुर्बलता का उजागर। मोहम्मद गजनवी के भारत आक्रमण का सर्वाधिक जो महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा था वो इन्हों पे इन पे पड़ा था, बी नंबर पे, ठीक है, राजनीतिक पे और सैनिक दुर्बलता के उजागर होने पर, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। तो दोस्तों फाइनली इतिहास से जो रिलेटेड आज के इस वीडियो में कुछ मोहम्मद गजनवी से और इतिहास के एक रिलेशन से रिलेटेड पूरे ट्वेंटी क्वेश्चन जो एग्जाम के लिए आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हैं वो मैंने इस वीडियो में बताए हैं। तो I hope आप लोगों को वीडियो समझ में आ गई होगी। आने वाले दिनों में और भी इतिहास से रिलेटेड मैं क्वेश्चन आप तक प्रोवाइड करूंगा। ये तो अभी जो इंपॉर्टेंट है, कुछ मुझे जो खास इंपॉर्टेंट लगे वो मैं आप तक प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। और इन सभी क्वेश्चन की जो पीडीएफ है क्वेश्चन आंसर की, वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ पर टेलीग्राम का चैनल का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको आ, वहाँ पर ज्वाइन हो जाइए, वहीं पर मैं पीडीएफ डाल दूँगा, तो आप लोग आसानी से इसे डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव, तो बेशक कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा क्योंकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तो प्राप्त करना है, ठीक है। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।